कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय में जब आप कुलपति थे तो विद्यार्थी बहुत आपको याद करते हैं। जिन विद्यार्थियों के बारे में आप जिक्र कर रहे थे कि एक समूह आपने तैयार किया था और उनकी एक तरह से वैचारिक परवरिश आपने की थी कि किस तरह के विषयों पर फिल्म बननी चाहिए, डॉक्यूमेंट्रीज बनाई जानी चाहिए, और जैसे ट्रांसजेंडर्स की समस्या आपने दी थी, सबसे पहले आप ही का आता है मार्गदर्शक, प्रेरणा डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी, और बहुत अच्छी वो फिल्म थी।
जी। हम्म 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 हम्म, जी।
उस विश्वविद्यालय में जब आप गए कुलपति बन, बनने तो क्या चुनौतियां थी, और जब 10 साल कार्यकाल आपका जब खत्म हुआ और निकले तो कितने आपके जो उद्देश्य थे, जो लक्ष्य था, उसकी प्राप्ति हुई?
आ, तो आपको बताएं, जब मैं गया तो मेरे हाथ में एक कागज़ था जिसमें लिखा था कि आप कुलपति हैं, पंद्रह लाख रुपए आपकी यूनिवर्सिटी को मिले हैं और अब आप काम करिए। तो मैं एक सज्जन जो किसी कॉलेज के प्रिंसिपल थे वो कुल सचिव नियुक्त हो गए और एक हमारा चपरासी जिसको डेली वेजेस पे रख लिया, हम तीन लोग। और पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय के एक कमरे में मेरा रहना और दूसरे कमरे में ऑफिस, ऐसा हमने शुरू किया।
ऑफिस।
और बताया गया कि नहीं साहब, अगले ही महीने अटल जी इसका उद्घाटन करने वाले हैं। तो उसी कमरे में बैठ के हम लोगों ने अपने हाथ से कार्ड वार्ड लिख के लोगों को भेजे और तमाम चीज़ें हुई। बिल्कुल शैशव अवस्था, शून्य से, अक्षरशः शून्य से वो संस्था शुरू की। और मैं तो चूँकि मुझे कुछ थोड़ा मोड़ा अनुभव, जब मैं खंडवा में नेहरू युवा केंद्र में था तब नया दफ्तर शुरू करने का अनुभव था, या माखनलाल में नया दफ्तर शुरू करने का अनुभव था, इसलिए जब मैं रायपुर गया तो मैं अपने साथ कागज़, टोंचा, टैग ये सब भी लेके गया। तो जो हमारे कुल सचिव थे वो कहने लगे साहब ये आप बड़ी तैयारी से आए। मैंने कहा मुझे मालूम है दफ्तर खोलने के लिए क्या चीज़ें लगती हैं। और उसके बाद हमने उस दफ्तर को खोला और फिर यूनिवर्सिटी धीरे धीरे, वहाँ भी वही चालीस बच्चों से शुरू किया था, लेकिन यहाँ थोड़ी प्राथमिकताएं अलग थीं। माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय होने के कारण पत्रकारिता विश्वविद्यालय को लेके उस तरह की हॉस्टिलिटी नहीं थी। लोगों को मालूम था कि एक पत्रकारिता विश्वविद्यालय है तो दूसरा भी हो सकता है, लेकिन दूसरी तरह की चुनौतियाँ थीं जिससे उबरना था। ब्यूरोक्रेसी के अपने रंग ढंग होते हैं। लेकिन वहाँ एक बात जो बहुत अच्छी हुई, जो मैंने बहुत ज्वाइन करते समय जब मैंने हमारे वहाँ के माननीय मुख्यमंत्री जी ने मुझसे पूछा था कि एक चीज़ आप बताइए कि क्या आपको चाहिए, मैंने कहा सिर्फ एक चीज़ चाहिए कि पॉलिटिकल विल होना चाहिए, इस यूनिवर्सिटी को चलाए रखने की पॉलिटिकल विल होना चाहिए। अगर आप कन्विंस होंगे तो ये विश्वविद्यालय चल जाएगा। तो उन्होंने कहा कि मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि आपको कभी संसाधनों की कमी नहीं होगी और आप काम करो।
उसके बाद उन्होंने कभी इंटरफियर नहीं किया, कभी पूछा नहीं कि आप क्या कर रहे हो इस यूनिवर्सिटी में। ये उस व्यक्ति का बड़प्पन है। देखिए वो मुख्यमंत्री हैं, मैं ये नहीं कहता हूँ, लेकिन उन्होंने कभी नहीं पूछा कि आप क्या करें और न कभी इंटरफियर किया कि ये मत कीजिए वो मत कीजिए। यहाँ तक कि जब हम ज़मीन ढूंढ के आए तो वो ज़मीन हमने ढूंढ ली और उन्होंने कहा मुझसे कि आप ज़मीन ढूंढ लो, मैं अलॉट कर दूँगा। तो जब हम ज़मीन ढूंढ के गए, मैंने कहा सर ये ज़मीन है, इसको अलॉट कर दीजिए। तो उन्होंने मुझसे कहा कि जोशी जी आप अपने रहने खाने की तो चिंता करो, यूनिवर्सिटी की चिंता तो बाद में होती रहेगी। आप यकीन नहीं मानेंगे जब हमने यूनिवर्सिटी की ज़मीन पक्की की तब तक मेरा कहाँ रहना है मेरे ठता ही नहीं था। मैं तब भी रविशंकर यूनिवर्सिटी के छात्रावास में, गेस्ट हाउस में ही रह रहा था। लेकिन मैंने कहा कि सर आप इसका शिलान्यास कर दीजिए। तो हमने पहला सत्र जब प्रारंभ किया, मैंने मार्च में ज्वाइन किया और हमने अगस्त में पहला सत्र शुरू किया। लेकिन जिस दिन सत्र शुरू किया उस दिन हमने विश्वविद्यालय के कैंपस का भूमि पूजन भी किया विद इन सिक्स मंथ्स। उसका प्रभाव ये हुआ कि पाँच साल के पहले उस विश्वविद्यालय का परिसर बन के तैयार था और वो इतने कम पैसे में वो पूरा परिसर बना कि लोग अभी भी आश्चर्य करते हैं। और वो पूरा का पूरा पीडब्ल्यूडी ने बनाया। तो जब उसका उद्घाटन होने लगा तब मुख्यमंत्री जी आश्चर्य से कहने लगे कि अरे ये इतना बन गया, पता ही नहीं लगा। और फिर मेरा एक संकल्प था कि नया परिसर बनेगा तो यहाँ इसका दीक्षांत समारोह होना चाहिए, और फिर दीक्षांत समारोह हो तो ऐसा व्यक्ति आए कि जो अभी तक रायपुर में आया ना हो, छत्तीसगढ़ में या नए नए छत्तीसगढ़ में ना आया हो। तो कुछ ईश्वर का आशीर्वाद था, मैंने कहा कि हम परम पावन दलाई लामा जी को लाएँगे।
हाँ हाँ हाँ
तो उस वक्त भी मुख्यमंत्री जी ने कहा कि ला सकते हैं। मैंने कहा अभी तक तो जो जो सोचा है ईश्वर ने पूरा करने में मदद की है, तो आप बस आप अभय दान दीजिए, मैं ले आऊँगा। और 2013 में हमने दीक्षांत समारोह किया और दलाई लामा जी आए। मेरी दृष्टि से मैं बताऊं कृपा शंकर जी, मैंने कहा कि अब मेरा पूरा काम हो गया, एक फुल सर्किल हो गया। यूनिवर्सिटी तैयार की, कैंपस बनाया, कैंपस का उद्घाटन किया और पहला कन्वोकेशन कर दिया। तो मुझे लगा कि मैं बहुत संतुष्ट हूँ।
उस समय सर विद्यार्थियों की संख्या कितनी थी और कितने पाठ्यक्रम थे?
उस समय हमारे पास आठ दस पाठ्यक्रम थे, छः फैकल्टी खुल चुकी थी, साढ़े पाँच सौ करीब विद्यार्थी थे और कुछ केंद्र भी थे, मतलब कॉलेजेस थे जिनको हमने एफिलिएट, क्योंकि ये जो कुशाभाऊ ठाकरे यूनिवर्सिटी थी वो एक उसका एक थोड़ा दायरा अलग तरह का था, तो हम उसके बाहर केंद्र नहीं खोल सकते थे।
जिस तरह से आपने भोपाल में किया था एमएससी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ये वहाँ भी किया, कुशाभाऊ ठाकरे में भी।
हम्म, हम्म। ये यहाँ भी किया, हाँ कुशाभाऊ ठाकरे बिल्कुल किया, बिल्कुल किया। वो इसलिए ज़रूरी था, देखिए छत्तीसगढ़ राज्य की जो चुनौतियाँ हैं बहुत अलग तरह की हैं। हम जानते हैं बहुत बहुत सारा वन प्रदेश है वहाँ पर और बहुत सारा वनवासी बाहुल क्षेत्र है, तो वहाँ तक ये आधुनिक शिक्षा जाना ज़रूरी थी ना। आप कल्पना ही करेंगे कि जो धुर नक्सली इलाका है, उस धुर नक्सली इलाके में भी हमारे भानु प्रतापपुर जैसी जगह में भी हमारा एक पाठ्यक्रम चलता था बैचलर ऑफ जर्नलिज्म का, और उसमें ज़्यादातर बच्चे जो थे वो वनवासी बच्चे और बच्चियाँ, मतलब लड़कियाँ ज़्यादा। लोग आश्चर्य करते थे कि भानु प्रतापपुर में आप कैसे पाठ्यक्रम चला रहे हैं, लेकिन हमें लगा कि वही चुनौती है, वहाँ जब तक बात नहीं पहुँचेगी तब तक कैसे काम चलेगा। जगदलपुर में भी हमने कुछ पाठ्यक्रम शुरू करने का प्रयास किया। सब जगह ये मतलब उस राज्य की जो आवश्यकता थी उसको देखते हुए, और ये सारे आधुनिक पाठ्यक्रम हमने वहाँ शुरू किए और बहुत लोकप्रिय रहे, बहुत अच्छा। आज भी उस यूनिवर्सिटी की बहुत अच्छा स्टूडियो है, वहाँ पर एक रेडियो स्टेशन है, जो कम्युनिटी रेडियो स्टेशन है, बहुत अच्छी चीज़ें वहाँ पर
एक विश्वविद्यालय के कुलसचिव, उसके बाद से एक दूसरे विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर, जो पंद्रह वर्षों का जो आपके पास प्रशासनिक अनुभव था, उसका कितना लाभ इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र का सदस्य सचिव बनने पर मिल रहा है?
जी। फ़ायदा इसका ये होता है कि सिस्टम में काम करना, सिस्टम में काम करने का आपको जो अनुभव होता है, फिर वो चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, जो सिस्टम में काम करने का अनुभव है वो बहुत काम आता है। प्र-, प्रस्ताव कैसे बनना है, फाइलें कैसे चलती हैं, मंत्रालय की क्या गति होती है, इसका बहुत फ़र्क पड़ता है। और इसलिए आपको बहुत सारी चीज़ों का आभास हो जाता है, और इसलिए उसको आपको कैसे उसको डील करना है, कैसे चलना है, उसका बहुत फ़ायदा होता है, बहुत फ़ायदा होता है और बहुत सीखने को मिलता है। और एक, एक चाहे माता-पिता की सीख रही हो, चाहे गुरुजनों का आशीर्वाद रहा है कि ये कि आप हमेशा आँख कान खुले रखिए, कौन सी चीज़ आपको क्या कब सिखा जाएगी इसका कोई भरोसा नहीं रहता। तो इसलिए हमेशा बहुत सीखा। उसका फ़ायदा ये हुआ कि जब हमने यहाँ ज्वाइन किया तब हमें मालूम पड़ा कि जो सबसे पहली समस्या है वो ये है कि एक, एक इतने बड़े तंत्र को चलाने के लिए आपके पास एक मजबूत आर्थिक आधार होना चाहिए। सरकार ही देगी आपको पैसा, लेकिन उसके लिए आपको जद्दोजहद करनी होगी। तो पहले साल का हमने यहाँ एक मिशन बनाया था कि मैं आई जी एन सी ए के कॉर्पस में कुछ इजाफा करूँगा।
जी।
आ, हम जानते हैं कि आई जी एन सी ए जब स्थापित हुआ था तब इसको कुछ कॉर्पस फंड मिला था, और जब स्थापित हुआ उसके बाद पहली बार इतना बड़ा कॉर्पस फंड अभी मिला, उनचास करोड़, ये इस बार मिला।
हम्म,
तो मुझे वो एक संतुष्टि का एहसास हुआ कि कम से कम हम आर्थिक रूप से अब हम आ, मतलब कमज़ोर नहीं हैं, हम, हम नए प्रोजेक्ट ले सकते हैं, हम नए काम कर सकते हैं। तो ये फ़ायदा हमको यहाँ बहुत मिला। और दूसरी चीज़ जो बड़ी है, जो नई संस्थाओं में काम करने के साथ जो आती है वो ये आती है कि आपको आपके कपड़ों में धूल लगाने में शर्म नहीं आती, मिट्टी लगाने में शर्म नहीं आती।
हम्म, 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 हम्म,
तो इसलिए वाइट कॉलर जॉब कभी किया नहीं, कुर्सी पर बैठकर काम कभी किया नहीं। इसलिए जब पहले भी दिन आए तो मैं आई जी एन सी ए के तमाम तहखानों में भी जा जा के देखा कि भाई कहाँ कौन सी चीज़ किसका उपयोग कर सकते हैं, कौन सी चीज़ सुधारनी है, क्या किया जा सकता है। तो अगर आप कुर्सी पे बैठ के प्रशासन करेंगे तो नहीं हो सकता।
और मुझे मुझे लगा कि यहाँ के लोग बहुत भले हैं, बहुत काम करने की इच्छा है, बहुत देने की इच्छा है, सिर्फ उनको एक सही दिशा की ज़रूरत है, सही मोटिवेशन की ज़रूरत है। तो एक मित्र के नाते, एक भाई के नाते, एक पिता के नाते मैं जितना दे सकता हूँ देने की कोशिश करता हूँ।
आपका एक बहुचर्चित काव्य संग्रह है मध्यांतर, और उसकी बहुत सारी कविताएँ चर्चा में रही हैं। और कविता को कैसे किताब के पन्ने से निकालकर जबान तक लाया जाए, इसके लिए आप खुद ये मानते रहे और कहते रहे हैं कि काव्यावृत्ति होनी चाहिए। और चूँकि थिएटर से भी आप जुड़े रहे हैं तो आप एक काव्यावृत्तिकार भी हैं। तो मध्यांतर जो आपका संग्रह है उससे कुछ कविताएँ, हालांकि मुझे तो बहुत सारी कविताएं बहुत प्रिय हैं, मैं चाहूँगा कि हमारे जो श्रोता और दर्शक आज इस कार्यक्रम को देख रहे हैं उनके लिए कम से कम दो कविताएं, वाणी और शब्द, उसकी आवृत्ति करें सर, मध्यांतर संग्रह से।
आ, उसके पहले मैं माँ कविता पढ़ता हूँ।
हाँ हाँ हाँ।
माँ के बारे में हम सभी सभी के मन में अपनी माँ को लेकर जो भाव होता है उसे व्यक्त नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो एक, वो एक स्वर्गिक अनुभूति, अद्भुत अलौकिक अनुभूति है। तो माँ को लेकर मैंने कुछ जो बातें लिखी तो मुझे लगा कि मैं वो लिखूँ।
जी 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 जी।
माँ यानी सिर्फ एक शब्द नहीं होता, एक संस्कृति होती है, एक संस्कार होता है और एक परंपरा और एक पूरी की पूरी पाठशाला भी। ये जाना मैंने बाप बनने के बाद। बात ही तब समझ में आई जब मैंने देखा दो पीढ़ियों की माँओं को। ये भी जाना मैंने कि माँ सिर्फ माँ होती है, वो न अच्छी होती है न बुरी होती है, न गोरी होती है न काली, न मोटी न पतली, न लंबी न नाटी, वो सिर्फ माँ होती है। दुनिया की सबसे सुंदर, सबसे ममतामयी, सबसे होशियार, सबसे अच्छी वो माँ होती है। वो न बड़ी होती है न छोटी होती है, न अमीर होती है न गरीब होती है, न नामचीन होती है न अनजान होती है, वो तो सिर्फ और सिर्फ माँ होती है। उम्र के पचास बरस पास पार करने के बाद इतना तो जान ही गया हूँ कि माँ से बढ़कर कोई शब्द, कोई उपाधि, कोई विशेषण बना ही नहीं इस दुनिया में। इसलिए माँ से मुबारक, माँ से मुकम्मिल, माँ से मंगल, माँ से उज्जवल दूसरा कोई नहीं है। आपकी और हाँ आपकी भी माँ की तरह सबसे प्यारी, सबसे न्यारी मेरी माँ है, क्योंकि वो मेरी माँ है।
क्या बात है, बहुत अच्छी कविता है सर, बहुत अच्छी कविता।
अब आपने वाणी का उल्लेख किया है तो मैंने वाणी, शब्द, वाक्य, अक्षर ऐसी कुछ रचनाएं लिखी थी, तो वाणी और शब्द आपके सामने पढ़ देता हूँ।
जी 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 जी।
वाणी वाणी बोलकर पछता गई, मुखरित हुई अभिव्यक्ति, चला गया संदेश गगन में, चलने लगे अंधड़ प्रतिक्रिया के, जो कुछ थमा था अभी तक, अचानक हो गया गतिशील, हिलोरे लेने लगे नए संकेत, गढ़ी गई नई परिभाषाएँ और नई मान्यताएँ, टूटने और जुड़ने का क्रम इस तरह चला आपाधापी में, टूटने और जुड़ने का क्रम इस तरह चला आपाधापी में, लगने लगा कि इस झंझावात से बेहतर तो पहले का मौन ही था। वाणी बोलकर पछता गई। और शब्द जो आपने बात कही, शब्द, शब्दों के इर्द गिर्द ही बुने जाते हैं अनगिनत शब्द और उनके आसपास फिर बुना जाता है शब्दों का जाल। शब्द शब्द शब्द, न जाने कितने और कैसे अलग अलग अर्थ लिए, अलग चेतना और संदर्भ लिए। हैरानी होती है देखकर, रचे गए इतने शब्दों के बावजूद एक भी ऐसा नहीं जो सही अर्थ दे पाए अपने होने को। अनगिनत शब्द, निरर्थक शब्द।
एक तरफ जहाँ जनता के बीच काम किया थिएटर में रहते हुए, और आज तो यह जो आपका स्वप्न है इसे रूपायित करने का एक मंच भी मिला हुआ है।
जी,
आप इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के सदस्य सचिव हैं और पिछले दो वर्षों में उस स्वप्न को रूपायित करने की दिशा में आपने क्या प्रयास किए?
ये बहुत बड़ा काम है। इस केंद्र का काम और इस केंद्र का दायरा बहुत बड़ा है। अपने आप में ये समूची कलाओं की अवधारणा को समेटे हुए है। तो शुरुआत का समय तो लगभग हमें इसका काम को, काम से भी ज़्यादा इसके मैंडेट को समझने में ही लग गया कि दरअसल हमें करना क्या है। लेकिन अब जब समझ में आ रहा है धीरे धीरे, तब लग रहा है कि नहीं, इस काम की व्यापकता बहुत अधिक है। हमें कला के हर क्षेत्र में काम करना है, चाहे चित्रकला हो, संगीत हो, नाटक हो, रंग, स्कल्पचर्स हो, मूर्ति कला हो, अलग अलग तरह की कारीगरी हो, जीवन शैली हो, टेक्सटाइल्स हो, मेटल हो, हर क्षेत्र में तो भारत की कला फैली हुई है।
बहुत बहुत जी।
तो उन सभी क्षेत्रों में हमें काम करना है। दूसरी बात यह है कि हमारे पास जो अथाह भंडार हमारे ग्रंथों का है, उसको फिर से उकेर के पढ़ना और नए संदर्भ में उन्हें प्रस्तुत करना, ये भी एक बहुत बड़ा काम है। बहुत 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 विद्वानों के कई महत्वपूर्ण संदर्भ और संग्रह हमारे पास, उन्हें सहेज के रखना, उनके ऊपर शोध कराना, ये भी एक बहुत बड़ा काम है। तो इस सब काम को करने के लिए जो पहली चुनौती मुझे इस केंद्र में लगी, वो ये कि इसके लिए हमें जिस तरह का मानव संसाधन तैयार करना चाहिए, शायद उस तरह का मानव संसाधन तैयार करने में हम कहीं तो भी चूक रहे हैं।
आर्ट हिस्ट्री जो स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, वो विद्यार्थी स्कॉलर बन जाए ये कतई ज़रूरी नहीं रहता। संस्कृत जो विद्यार्थी पढ़ते हैं वो विद्यार्थी भी स्कॉलर बन जाए ये कतई ज़रूरी नहीं रहता। हमने हमारा समाज का मानस ही वैसा तैयार नहीं किया कि स्कॉलर बने, रिसर्चर बने।
जी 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 जी।
इस क्षेत्र में काम करने के लिए अच्छे स्कॉलर्स, अच्छे रिसर्चर्स हमें तैयार करने हैं, ये सबसे बड़ी चुनौती थी। तो अभी हमने तीन पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा यहाँ शुरू किए।
जी।
कोशिश ये है कि हमें जिस तरह के लोग चाहिए उस तरह के लोग हम उस पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा के माध्यम से तैयार कर सकें। स्कॉलर्स वो अलग अलग जगह काम कर रहे हैं, पर ये पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा करेंगे तो उनका एक मानस बनेगा इधर काम करने का।
जी जी।
इसके अलावा जैसे हमने एक भारत विद्या परियोजना शुरू की, क्योंकि हम जानते हैं जैसे इंडोलॉजी, इंडोलॉजी विषय तो भारत, भारत के ही बारे में चिंता करने का विषय है, लेकिन इंडोलॉजी का जो पूरा विमर्श है वो वेस्ट ओरिएंटेड है।
बहुत जी। जी।
पहले यूरोप था, अब अमेरिका उसको डोमिनेट करता है। तो भारत के बारे में अमेरिका क्यों बोले, भारत के बारे में यूरोप क्यों बोले, भारत के बारे में भारतीय व्यक्ति क्यों ना बोले? और जब भारतीय व्यक्ति बोले तो उसे तुच्छता के भाव से क्यों देखा जाए? तो हमें ये जो इंडोलॉजी का जो डिस्कोर्स है उसको भारत में केंद्रित करना, ये हमारा प्रयास। तो उस दृष्टि से भी हमने स्कॉलर्स जुटाना शुरू किए। जो हमारे अध्यक्ष हैं राम बहादुर राय जी, उनका भी स्पष्ट मत था कि इंडोलॉजी का डिस्कोर्स भारत में ही होना चाहिए, ये भारत की अवधारणा है। तो हमने एक अलग परियोजना शुरू की यहाँ पे, उसमें से हमने नए नए स्कॉलर्स को बनाने की प्रक्रिया शुरू की। सफलता मिलना चाहिए, तुरंत तो नहीं मिलती।
नहीं तो बहुत बड़े
स्कॉलर बनाना एक, आप स्वयं एक स्कॉलर हैं तो आप जानते हैं, स्कॉलर बनाना कोई एक आसान काम नहीं है।
नहीं नहीं सर।
हम कोशिश करेंगे कि आने वाले कुछ वर्षों में हमारे पास ऐसे स्कॉलर्स तैयार हों। एक बार आप स्कॉलर्स तैयार कर लेंगे, रिसर्चर्स तैयार कर लेंगे, तो फिर आपको किसी भी क्षेत्र में एक अच्छी बौद्धिक लड़ाई लड़ने के लिए, एक बौद्धिक संपदा तैयार करने के लिए आपके पास एक बहुत अच्छा मानव संसाधन होगा। टेक्नोलॉजी कहीं भी मिल जाती है, टेक्नोलॉजी कोई आज बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। हम सबकी सबकी जेब में मोबाइल है, हमारे पास टेक्नोलॉजी की क्या कमी है। हम, हम सभी जो चीज़ आप देख सकते हैं वो चीज़ मैं देख सकता हूँ, लेकिन जो चीज़ आप उस देखी हुई चीज़ में से निकाल सकते हैं वो शायद मैं नहीं निकाल सकता।
हम्म हम्म,
यही तो स्कॉलरशिप है।
जी जी।
तो उसको तैयार करना, उसके हिसाब से लोगों को तैयार करना, ये एक बहुत बड़ी चुनौती इस केंद्र की थी। दूसरी एक बहुत बड़ी चुनौती ये थी कि जो कुछ यहाँ हुआ या हो रहा था वो सब कुछ एक बहुत बंद से क्षेत्र में हो रहा, यानी इस परिसर के चार दीवारी के बाहर रहने वाले लोगों को इस बात का कतई अंदाज़ा नहीं था कि अंदर क्या हो रहा है।
जी जी।
एक तरह से ये माना गया कि ये जो सब कला और कला का जो विमर्श है वो सिर्फ कुछ चुने हुए अति संभ्रांत लोगों तक ही सीमित है और सामान्य व्यक्ति की समझ पे इसे नहीं आना चाहिए।
लोगों का।
तो जब राय साहब ने और हमने यहाँ पर काम शुरू किया तो ये भी एक बड़ी चुनौती रही कि जब तक इसको हम जनता से नहीं जोड़ेंगे, जब तक हम इसको ग्रास रूट से मानी ज़मीनी स्तर से नहीं जोड़ेंगे, तब तक संस्कृति कैसे पनपेगी? संस्कृति को हम हमारे दैनिक जीवन से कैसे अलग कर सकते हैं? संस्कृति कोई आसमान से टपकी हुई अवधारणा तो है नहीं। संस्कृति तो उस तरीके में भी है, मैं और आप बात कर रहे हैं वो भी संस्कृति का अंग है। जिस तरह से मैं और आप एक दूसरे को अभिवादन करेंगे वो भी संस्कृति का अंग है। तो इन सब चीज़ों को बताने के लिए, संजोने के लिए कौन आएगा? फिर हमने इसके दरवाजे खुले किए, इसको ज़्यादा से ज़्यादा इसका लोकव्यापीकरण किया, अलग अलग तरह के लोगों को, शोधार्थियों को बुलाया, ज़मीन से जुड़े हुए लोगों को बुलाया।
एक बड़ी उपलब्धि मुझे लगता है आपके कार्यकाल की है संस्कृत संवाद श्रृंखला।
जी।
सात हो चुके और और बहुत अच्छी तरह से उन पर फिल्म बनाना, उन पर किताब निकलवाना और उसमें जिस तरह से आप लगे रहते हैं, राय साहब लगे रहते हैं, तो संस्कृत संवाद श्रृंखला के पीछे आपका क्या ध्येय रहा है?
आ, उसकी बात देखिए ये हुई, अगर आप अपने भारतीय कला की और संस्कृति की अवधारणा को देखें या भारत की सामान्य सामाजिक अवधारणा को भी देखें तो संवाद हमारे समाज का मूल अंग रहा है, है ना।
जी जी।
हमारे सारे शास्त्रीय ग्रंथ संवाद शैली में रखे गए। श्रीमद् भगवत गीता भी संवाद शैली में है, वेद भी संवाद शैली में है, नाट्यशास्त्र भी संवाद शैली में है। ये संवाद क्यों है? क्योंकि हमने ये महसूस किया, हमारी संस्कृति में ये है, वादे वादे जायते तत्वबोध, कहते हैं जब तक हम बात नहीं करेंगे बात सुलझेगी नहीं, बात आगे नहीं बढ़ेगी। हमने इसलिए हमारा खुलापन रखा। पिछले कुछ समय से क्या हुआ कि हमारी ये जो भारत की जो वाद की परंपरा थी या संवाद की परंपरा थी, इस पर गहरा कुठाराघात होने लगा। क्यों हुआ, कैसे हुआ, इस बात में मैं नहीं जाता, उसका विश्लेषण सामाजिक विज्ञानी करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। और देखा कि ये जो संवाद करने की जगहें हैं ये हमारे समाज में कम होती चली जा रही हैं, क्योंकि हम आरोप प्रत्यारोप करना, एक दूसरे पर आक्रमण करना, वैचारिक रूप से आक्रमण करना, और वैचारिक रूप से आक्रमण करना तो इतनी इतनी तेज़ी से करना कि हम शालीनता की सारी हदें पार कर जाएं, फिर चाहे वो हम कलाकर्मी हों चाहे हम राजनीतिक हों, तो तो कहीं ना कहीं एक जगह ऐसी हो जहां पर हम एक रचनात्मक संवाद करें। इसलिए उसका नाम जो है वो संस्कृति संवाद श्रृंखला है। फिर ये हुआ कि संस्कृति संवाद श्रृंखला होगी तो क्या हम चाहे जो विषय लेके करेंगे, क्या चाहे जैसी कंटेम्प्रेरी विषय पर भी बात हो सकती है क्या? तब फिर राय साहब ने कहा कि नहीं, हम हमारे समाज के जो कुछ कीर्ति पुरुष हैं या उनके जो अवदान हैं, उनके इर्द गिर्द हम अगर इस संवाद श्रृंखला को करेंगे तो वो एक निश्चित मकाम पर जाएगी, धीरे धीरे जाएगी। हर एक चीज़ की एक प्रोसेस है, ग्रेजुअल है, समझ में आएगा लोगों को। तो फिर हम हम क्या करेंगे, हम उस व्यक्ति के अवदान पर एक पुस्तक निकाल सकते हैं, उस व्यक्ति के अवदान पर हम एक फिल्म बना सकते हैं, उस व्यक्ति के अवदान पर कुछ लोग चर्चा करें। और उसके काम के साथ साथ उनके द्वारा किए गए काम के कारण जो समाज में प्रभाव हुआ, उस पर हम चर्चा कर सकते हैं।
जी जी।
तो फिर ये एक बात आगे बढ़ी। सिलसिला बड़ा है, लंबा जाने वाला है और इसकी एक गूंज आपको आगे कई वर्षों तक समझ में आएगी जब हम धीरे धीरे अभी हमारे सात चरण हुए हैं।
जी।
आठवां अभी इसी अप्रैल माह में है। आगे आने वाले वर्षों में हम इसको इसी तरह से आगे बढ़ाना चाहते हैं कि किसी व्यक्ति पर या किसी किसी विचार पर केंद्रित करके उसके माध्यम से हम संवाद करें। बहुत बहुत उत्साह से लोग इसमें भाग लेते हैं। अभी हमने जब कलकत्ते में आयोजन किया श्रद्धेय कृष्ण बिहारी मिश्र जी पर, तब आपने देखा सुबह से शाम तक लोग बैठे रहे, रात तक बैठे रहे, फ़िल्म का प्रदर्शन हुआ उसमें भी लोग बैठे रहे।
जी। रात तक। जी जी जी।
तो ये उत्साह, ये और ये दिखाता है कि समाज का एक बड़ा वर्ग उस संवाद के लिए लालायित है, वो करना चाहता है संवाद।
जी।
सिर्फ कुछ लोग हैं जो हमें एक सकारात्मक रचनात्मक संवाद से दूर रखना चाहते हैं। तो हम उनके षड्यंत्र में क्यों फंसें या हम उनके जाल में क्यों फंसें? हम सब सोचने समझने वाले हैं, इसलिए ये संस्कृति संवाद कर
और ये अभी आप कह रहे थे कि भारत एक सांस्कृतिक इकाई है, इसकी प्रतीति कराना, इसका बोध कराना, इसके लिए भी जरूरी है कि यह संवाद दूसरे शहरों में भी हो, और ये आप कर रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ।
यह एक
अभी हमने शुरू किया कलकत्ते में पहला प्रयोग था, और हमें क्योंकि हमें हर एक चीज़ को करने में थोड़ी सी हिम्मत और संसाधन सारी चीज़ों का ही रहता है।
जी। जी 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 जी।
कलकत्ते में प्रयोग अच्छा हुआ, अब हम वाराणसी में एक संवाद करेंगे, एक भोपाल में करेंगे, एक हम बड़ोदरा में करेंगे, एक हम बंगलुरु में करेंगे, एक पौंडीचेरी में।
बहुत अच्छा सर। वाह।
ये सब हमने अभी विचार किया है। तो जैसे हम पौंडीचेरी में करेंगे तो वहाँ के कोई एक दक्षिण के बड़े विद्वान के सम्मान में उनको केंद्र में रख के करेंगे, तो कुछ वहाँ के लोग आएँ, कुछ यहाँ के लोग जाएँ, ये सारी चीज़ों को करना है।
जी। दक्षिण एशियाई देशों में जो भारतीय संस्कृति है, अब जैसे कोई ऐसा देश नहीं है जहाँ बौद्ध धर्म का प्रभाव ना हो।
जी। हम्म।
एक तरह से जो रूट्स हैं हिंदू और बौद्ध धर्म के, वो तो यहीं से गए हैं हमारे से वहाँ, और इसीलिए बहुत एक ध्येयता लगती है रामायण और महाभारत का सब जगह, सारे देशों में, सभी दे, दे, दक्षिण एशियाई देशों में एक समान।
जी। हम्म। जी।
मलेशिया में तो रामायण ही लिखी गई है वहाँ की भाषा में।
हम्म हम्म हम्म
तो ये जो सांस्कृतिक एक ध्येयता है इस पूरे उपमहाद्वीप में, उसे गति देने में भी इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र एक भूमिका निभा सकता है। क्या आप इससे सहमत हैं?
नहीं कर रहे हैं। हमारे यहाँ पे इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र में एक पूरा का पूरा विभाग है जो पूरे एशियाई देशों के एशियाई देशों में फैली भारतीय सांस्कृतिक संपदा पर अध्ययन करते हैं।
जी।
अभी हमने मार्च के महीने में दो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस की जिसमें हमने साउथ एशिया और सेंट्रल एशिया में जो भारतीय कला संपदा है उस पर चर्चा की।
बहुत।
अभी राहुल सांकृत्यायन जी पर हमारी एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस भी हुई, उनकी बहुत बड़ी प्रदर्शनी हमारे यहाँ लगी हुई है। और आपको एक रोचक बात बताएं जो एक बड़ी उपलब्धि भी है, कंबोडिया में हम जानते हैं अंकोर वाट का मंदिर है, और अंकोर वाट में हुआ यह है कि दुर्भाग्य कहिए कि भारतीय पर्यटकों की उतनी आवाजाही नहीं रही।
हम्म हम्म हम्म। जी।
भारत के बहुत सीमित पर्यटक कंबोडिया जाते हैं, ये एक दुख की बात भी है।
जी जी।
तो हम कहते तो हैं कि विश्व का सबसे बड़ा मंदिर है और हम सब जानते हैं कि वो मूलतः विष्णु का मंदिर था, लेकिन अब वहाँ पर अवलोकितेश्वर का मंदिर है और परंपराएं वहाँ की बदल गई हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन हम लोग जब कंबोडिया गए और अंकोर वाट मंदिर देखा तब हमें मालूम पड़ा कि वहाँ की जो पूरी की पूरी जो आइकोनोग्राफी है, सभी सभी दीवारों पर जो चित्र अंकित हैं या जो मूर्तियाँ अंकित हैं वो तो सब हमारे भारतीय पुराणों की आख्यान है, चाहे वहाँ रामायण का आख्यान हो, महाभारत का आख्यान हो, दशावतारी है और ऐसे तमाम आख्यान वहाँ पर हैं।
हम्म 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 हम्म।
तो ये विचार था और इसी हम संदर्भ से गए थे कि हम क्या उन उस मंदिर की पूरी की पूरी एक मल्टीमीडिया प्रस्तुति हम कर सकते हैं।
बहुत बढ़िया।
आप जानते हैं इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र ने कुछ वर्ष पूर्व बृहदेश्वर जो हमारा मंदिर है उस पर हमने एक पूरी की पूरी मल्टीमीडिया प्रस्तुति की थी।
हम्म हम्म हम्म।
तो उसी को लेकर हम वहाँ गए थे। वहाँ जो अप्सरा नेशनल अथॉरिटी है, जो वहाँ की एक तरह से जैसे एएसआई है हमारी संस्था, उस तरह के वो कंबोडिया के मंदिर को देखती है।
जी जी।
तो हमने उनको ये प्रस्ताव दिया कि हम इसका एक मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन बनाते हैं जिसमें हम इस पूरे मंदिर की आइकोनोग्राफी की स्टडी करेंगे। प्रोजेक्ट बहुत बड़ा है और आप जानते हैं कंबोडिया में जो अंकोर वाट का जो मंदिर है उस पर अगर कुछ भी काम करना है तो वो एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है जो कंजर्वेशनिस्ट की, आईसीसी कॉन्फ्रेंस, वही उस पर सहमति देती है। आप सामान्य तौर पर कुछ नहीं कर सकते। तो जब हमने प्रस्ताव दिया तो वो आईसीसी की कॉन्फ्रेंस में रखा गया और स्वीकृत हुआ। तो ये गर्व की बात है कि आईजीएनसीए जो है वो एक ऐसी पहली एजेंसी है जो अंकोर वाट की मंदिर की आइकोनोग्राफी पर काम करेगी।
बहुत।
अभी हमने मार्च के महीने में उस पर एक सेमिनार भी किया। कंबोडिया से कई विशेषज्ञ आए थे, थाईलैंड से आए थे, सिंगापुर से आए थे, फ्रांस से आए थे और अब हम उसका एक एक्शन प्लान बना रहे हैं जिसके माध्यम से हम वो स्टडी करेंगे। आने वाले तीन चार वर्षों में उम्मीद है कि हम एक बहुत खूबसूरत सा मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन उसका बना सकेंगे।
इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र से उम्मीद भी है, पूरे हिंदी समाज को है, बल्कि भारतीय भाषाओं के समाज को है, क्योंकि सबको पता है कि सच्चिदानंद जोशी उसके प्रशासनिक मुखिया हैं, सदस्य सचिव हैं। राम बहादुर राय जैसा एक वरिष्ठ पत्रकार और वे उसके अध्यक्ष हैं।
जी।
जोशी जी, आपने हमसे बातचीत की, हम बहुत आपके आभारी हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
बहुत धन्यवाद।